एवरीवन, आज हम स्टार्ट कर रहे हैं क्लास टेंथ की आपकी हिंदी की वर्कशीट नंबर 76। डेट है आपकी 22 जनवरी 2021। आज की वर्कशीट का टॉपिक है आपका अपठित काव्यांश। लास्ट वर्कशीट में हमने गद्यांश किया था, इसमें हम काव्यांश करेंगे। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। पोएम है आपकी कि उठो चलो आगे बढ़ो, जीवन संघर्ष है लड़ते रहो। तो सबसे पहले आपको बताया गया है कि उठो चलो आगे बढ़ते रहो, जीवन क्या है हमारा संघर्ष है, इसीलिए हमें हमेशा लड़ते रहना चाहिए, यानी अपनी जो भी प्रॉब्लम्स होती है उसका सामना करना चाहिए, हमें कोशिश करनी चाहिए। ठीक है, पराजय यानी हारना कोई विकल्प नहीं, जीत का कोई जादुई मंत्र नहीं, यानी अगर आपको जीत हासिल करनी है तो इसका कोई जादुई मंत्र नहीं होता, सिर्फ एक ही इसका तरीका है, वो है संघर्ष। आलस्य निराशा त्याग तुम, यानी आलस्य को, यानी जो हमारा आलसीपन होता है, निराशा यानी जो हम हताश हो जाते हैं, और त्याग, इन सारी चीज़ों को त्याग कर जी जान से कोशिश करते रहो, जीवन संघर्ष है लड़ते रहो, मेहनत कभी व्यर्थ नहीं होती। कवि बताते हैं कि मेहनत जो होती है हमारी वो कभी भी व्यर्थ नहीं होती, अगर हम मेहनत करेंगे तो एक दिन जीत ज़रूर हासिल होगी। जीवन संघर्ष है लड़ते रहो, मेहनत कभी व्यर्थ नहीं होता, संघर्ष बिना जीवन का कोई अर्थ नहीं होता, कि अगर हम संघर्ष नहीं करेंगे तो जीवन का कोई अर्थ नहीं है। रंग लाएगी हर मेहनत एक दिन, बस मेहनत। जीवन संघर्ष है लड़ते रहो, रंग लाएगी हर मेहनत एक दिन, बस निरंतर लक्ष्य का पीछा करते रहो, जीवन संघर्ष है लड़ते रहो। तो हमें अपने लक्ष्य का एक हमें लक्ष्य निर्धारण करना चाहिए कि ये मेरा लक्ष्य है। जैसे कि आपका लक्ष्य होना चाहिए कि आपके 90% अबव आए, तो उसके लिए आपको मेहनत करनी चाहिए, आलस से कोई ऑप्शन नहीं होता। ठीक है, तो इसी तरह हर किसी का एक गोल होता है, वो गोल लेके हमें आगे बढ़ते रहना चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट दिया गया है आपका कि दृढ़ निश्चय से क्या नहीं होता, यानी अगर आप ठान लो तो ऐसी क्या चीज़ है जो नहीं हो सकती, आपके 95% अबव भी आ सकते हैं। ठीक है, पत्थरों को चीर कर है झरना बहता, झरना बहता, प्यास सफलता की होगी पूरी, अग्नि जिज्ञासा की प्रज्वलित करते रहो, जीवन संघर्ष है लड़ते रहो। तो जीवन एक संघर्ष है, हमें लड़ते रहना चाहिए। कौन है जो कभी गिरा नहीं, ऐसा कौन है पूरी दुनिया में जिसने संघर्ष किया हो और मतलब वो गिरा नहीं हो। सब लोग गिरते हैं, लेकिन हमें उठ के कोशिश करनी चाहिए। कवि बताते हैं हार वही जो गिर के फिर उठा, उठा उठा नहीं, आसमां भी झुकेगा तेरे पुरुषार्थ के आगे, यूं जुनून की हद से गुजरते रहे, जीवन संघर्ष है लड़ते रहे, उठो चलो आगे बढ़ते रहो, जीवन संघर्ष है लड़ते रहो। तो हमें पूरी कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि जो भी हम मेहनत करेंगे, कोशिश करेंगे, वो एक दिन सफल जरूर होगी। ठीक है, उसके बाद इससे ही रिलेटेड आपके कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं। जैसे क्वेश्चन फर्स्ट है आपका कि डैश कोई विकल्प नहीं है, रिक्त स्थान में आपको क्या फिल करना है, तो सबसे पहले आप फिल करेंगे पराजय, कि पराजय जो होती है यानी हार जो होती है वो कोई विकल्प नहीं होती है। सेकंड है आपका, हमें इनमें से किसका त्याग करना चाहिए, तो फर्स्ट ऑप्शन ही हमारा सही हो जाएगा कि आलस्य और निराशा का हमें त्याग करना चाहिए। थर्ड है मेहनत कैसे रंग लाएगी, तो मेहनत कैसे रंग लाएगी, निरंतर लक्ष्य का पीछा करने से मेहनत एक दिन रंग लाएगी, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन फोर है आपका कि आसमां किसके आगे झुकता है, संघर्ष के आगे, मेहनत के आगे, या पुरुषार्थ के आगे, या निराशा के आगे, तो ख ऑप्शन कि पुरुषार्थ के आगे, ठीक है, जैसा कि अभी हमने पढ़ा। उसके बाद नेक्स्ट है आपका, इस कविता से हम प्रेरणा पाते हैं कि इस कविता से हम क्या प्रेरणा पाते हैं, तो ऑप्शन क है आपका जीत का कोई जादुई मंत्र नहीं, ग ख है आपका मेहनत कभी व्यर्थ नहीं होता, और ग है आपका जीवन संघर्ष है लड़ते रहो, और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त सभी यानी तीनों सही, तो लास्ट ऑप्शन जो हमारा घ है वही सही हो जाएगा, ठीक है, उपरोक्त सही। तो फर्स्ट का ऑप्शन था आपका पराजय, सेकंड है आलस्य और निराशा, थर्ड है निरंतर लक्ष्य का पीछा करते रहने से, फोर्थ का हो जाएगा पुरुषार्थ के आगे, और फिफ्थ का हो जाएगा उपरोक्त सही, ठीक है। तो ये थी आज की आपकी छोटी सी वर्कशीट।